हेलो बच्चों, ये माइनर टेस्ट का सोल्यूशन है। अब इसमें जो हमको ये देखना है, पहला पैराग्राफ दिया है the magnetic moment of two complex empirical formula दिया हुआ है, N I N S three का whole four, N O three whole twice dot two H two. इसका मैग्नेटिक मोमेंट दिया है बच्चों जीरो एंड देखो जीरो और two point eight four B M, यहीं से दिमाग लगाना है, रिस्पेक्टिवली दिया है, मैंने दो कॉम्प्लेक्स दिया है, टू कॉम्प्लेक्स। अब इसमें लिया है कि सेकंड कॉम्प्लेक्स का कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स दिया है, सेकंड कॉम्प्लेक्स का। तो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स क्या होगा? जनरली क्या होता है कि सेकंड जो जिसमें जीरो बी एम दिया है बच्चों वो कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होगा, ऐसा हम मान सकते हैं और ऐसा ही सोचना है आपको, ठीक है। तो इसको हम पेयरिंग से भी आप सोच सकते हो इसको, ये मैं आपको समझा देता हूं। देखो जैसे निकिल का जो एम्पेरिकल फार्मूला ये दिया है, इसमें आप दो पॉसिबिलिटी आप बनाओगे, N I N S three coordination हम अगर फोर लेते हैं तो न्यूट्रल लिगेंड में जो एस एफ एल है वो सबसे पहले अंदर आएगा और फिर काउंटर आयन निगेटिव आयन ये बाहर जाएगा, डॉट वाटर ये S F L W F L है ये आउटसाइड जाएगा। तो बच्चों कोऑर्डिनेशन नंबर तो यहां पर इसका फोर हो गया है ना। अब इसको चूंकि ये एस एफ एल है तो कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में अगर एस एफ एल आता है तो जनरली पेयरिंग करा देता है, और पेयरिंग कराएगा तो क्या हो जाएगा, डायामैग्नेटिक। तो आप इसको थोड़ा सा ऐसे समझ लो कि ये निकिल टू प्लस है और थ्री डी एट है, थ्री डी एट है, थोड़ा सा आप बॉक्स डायग्राम बना के फील कर सकते हो। तो इस तरह से ये आ जाएगा बच्चों, है ना। ये देखेंगे डी एट कॉन्फ़िगरेशन ऐसा आ जाएगा, चूंकि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये पेयरिंग कराएगा, पेयरिंग कराएगा तो ये लिगेंड, ये इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर पेयर अप कर लेगा, और पेयर अप करने के बाद जो इधर का फोर एस और इधर बच्चों फोर पी आता है, ये वाला फोर पी, तो आप ये देखोगे जब पेयर करेगा तो ये पेयरिंग करने के बाद यहां से एक डी ऑर्बिटल और ये दो पी और एस पी, इस तरह से ये D S P two type का हाइब्रिडेशन बन जाएगा। और जैसे इलेक्ट्रॉन ये पेयर अप करेगा तो इसका मतलब है यहां पर number of unpaired electron zero हो जाएगा और यहां पर म्यू एम जीरो बी एम इस तरह से हो जाएगा। तो बच्चों एक्चुअली में ये डी एस पी टू होने का मतलब है ये स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो इसमें ऑप्शन में देखोगे correct formula and geometry of the first complex is tetrahedral गलत, टेट्राहेड्रल गलत, ऐसे देखते जाओ। फिर आप देखोगे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एन आई फोर फोर, ये एन ओ थ्री और ये बाहर स्क्वायर प्लेनर लिखा है, वर्ग समतली है, इसका मतलब the best answer would be three, ठीक है। यहां पर बेटा देखो अष्टफलकी, तो अष्टफलकी में ही ये कट जाएगा। तो वैसे आप बिल्कुल डायरेक्ट इसको इतना डिटेल में करने की जरूरत नहीं है, एस एफ एल पहचानना होगा और आपको टेट्राहेड्रल टेट्राहेड्रल कट करना होगा, क्योंकि एस एफ एल पेयरिंग कराता है कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन अपन लोग देखते हैं बच्चों, ठीक।
ये है, देखिए अगला क्वेश्चन जो उसी का है, सेकंड क्वेश्चन है बच्चों। तो सेकंड क्वेश्चन में अपन लोगों को जो देखना है वही सेम है, टू कॉम्प्लेक्स वाला, जीरो वाला हमने एक्सप्लेन कर दिया और एक आपका जो है तो ये 2.84। अब ये लिखा है कि सेकंड कॉम्प्लेक्स में देखो क्वेश्चन के स्टेटमेंट को पढ़ोगे फॉर सेकंड कॉम्प्लेक्स, तो सेकंड कॉम्प्लेक्स मैंने आपको बताया था, यहां पर जब ये 2.82 बीएम दिया है तो यहां पर जो आप कॉम्प्लेक्स लिखोगे बच्चे, सारे neutral ligand according to Werner theory आप अंदर करोगे और वाटर को ये टू और काउंटर आयन मतलब निगेटिव आयन, जो निगेटिव आयन है बेटा वो काउंटर आयन होगा और ये एक्चुअली बाहर जाएगा। यहां पर आप देखोगे टू प्लस कोऑर्डिनेशन नंबर छह हो गया बच्चों, फोर एंड टू मिला के। तो यहां पर इसके एक्चुअली देखोगे ये एन आई टू प्लस है। अब डी एट कॉन्फ़िगरेशन होता है, एक्चुअली यहां पर दिमाग लगाना पड़ेगा, डी एट में चाहे एस एफ एल अप्रोच करे, चाहे डब्ल्यू एफ एल अप्रोच करे या कोई मिक्स्ड लिगेंड अप्रोच करे, तो यहां पर इस पे कोई इफेक्ट नहीं होता है। इसका मतलब डी एट का जो आपका कॉन्फ़िगरेशन है ऑक्टाहेड्रल के लिए, ये बात दिमाग में रखना है, ऑक्टाहेड्रल की बात मैं कर रहा हूं बच्चों, है ना। तो ये बात आप ये देखोगे इस तरह से, ये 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 देखोगे डी एट, तो ये फोर एस, ये थ्री डी एट और ये आपका फोर पी और इधर आपका ये फोर डी, इस तरह से ये फोर डी आ जाएगा बच्चों। अब यहां पर आप देखोगे तो ये आउटर डी ऑर्बिटल बनेगा, यानी ये S P three D two, ये आउटर डी कॉम्प्लेक्स बनेगा, म्यू एम पर कोई इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि पेयरिंग नहीं करा पाएगा, डी के कोई दो ऑर्बिटल चाहिए, यहां अगर पेयरिंग करेगा तो केवल और केवल एक ऑर्बिटल आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए 2.84 बीएम ये बोर मैग्नेटॉन मैग्नेटिक मोमेंट रहेगा। तो इसको क्वेश्चन को देखो, ऑप्शन को देखो, हैज ईएन वैल्यू 36, तो ईएन तो निकालना आसान है, निकाल लोगे। ईएन निकालना बहुत आसान है बच्चों, ईएन निकालना 28 माइनस टू कर दोगे ऑक्सीडेशन स्टेट, और जितने लिगेंड हैं यहाँ 4 और 2 6, तो 6 मतलब हर लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो इस तरह से यहां पर हो जाएगा 12, तो टोटल 34, तो इसका ईएन वैल्यू आएगा 34। आप चेक कर लो, ये गलत हो जाएगा। It can show optical isomerism, optical isomerism बेटा ए फोर बी टू टाइप का कॉम्प्लेक्स है, तो ए फोर बी टू टाइप का कॉम्प्लेक्स में कोई ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं होता है, ठीक है, प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होगा। कांट शो जीआई, ये गलत है, है ना। एक्चुअली क्या है कि ये जीआई शो करेगा क्योंकि ये क्या है M A four B two type का कॉम्प्लेक्स दिखाता है, तो यहां पर ये जीआई होगा बच्चों। इस तरह से आप ये जानते हो, जैसे ये ए ए है ना, ए ए कोई भी आप ले लोगे और इस तरह से ये बी बी, तो ये छोटा लिगेंड आप देखोगे 2 है, तो ये सिस है 90 डिग्री पर, और इसी को अगर आप मान लो 180 डिग्री पर लेके चले जाओगे तो ये आपका जो है तो इस तरह से ये आपका ए ए यहाँ लग दोगे तो ये ट्रांस हो जाएगा, तो ये जीआई शो करेगा बच्चों, ठीक। तो इसका मतलब यहां पर लिखा है कांट शो, इसलिए ये भी आंसर नहीं, ये भी आंसर नहीं। अब लिखा है थ्री फोल्ड फ्रीजिंग डिप्रेशन, तो यहां आपको फिजिकल Chemistry में पढ़ते हो, यहां पर आई चेक करना है आयोटा। तो आयोटा की जब आप बात करोगे तो आयोटा आप देखोगे कितने आयंस देते हैं। आयोटा क्या है बच्चों? आयोटा दरअसल क्या होता है, आयोटा देखो बच्चों, आयोटा की बात जब हम करते हैं तो आयोटा किस बात पे डिपेंड करता है? देखो बच्चों, आयोटा एक्चुअली आयोटा जो होता है वो नंबर ऑफ आयंस पर डिपेंड करता है, नंबर ऑफ आयंस पर। तो नंबर ऑफ आयंस की जब आप बात करते हो तो यहां पर ये निकिल का कॉम्प्लेक्स जो बनेगा, यहां पर H2O whole two और NH3 ये आपका होल फोर ऐसे करके, तो यहां ये टू प्लस एक्वस है ना, और यहां पर ये आ जाएगा NO3, ये माइनस, ये टू आयन। तो आप ये देखोगे एक केटायन और टू एनायन, तो ये वन केटायन और ये क्या हो जाएगा है ना टू मोल एनायन। तो यहां पर नंबर ऑफ आयंस क्या हो जाएंगे थ्री, ठीक है, आई का वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री। तो यहां थ्री फोल्ड डिप्रेशन क्या होता है, जितना नंबर ऑफ आयंस होता है उतने फोल्ड उतने टाइम्स उसका डिप्रेशन पॉइंट डिप्रेस होता है, ठीक है। उसका जो है तो फ्रीजिंग इन डिप्रेशन पॉइंट क्या होता है, फ्रीजिंग पॉइंट में डिप्रेशन क्या हो जाएगा, उतना टाइम्स जो है तो कम हो जाएगा, ठीक। तो इस तरह से आपको यहां पर चेक करना है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ठीक। अभी आता है बच्चों सॉल्ट एनालिसिस का क्वेश्चन। इस पैराग्राफ को आप समझिएगा। यहां सॉल्ट एनालिसिस के क्वेश्चन को यहां पर तो बच्चों एक्चुअल में देखो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, पहले पैराग्राफ को आप समझ लो। देखो पैराग्राफ को समझना बड़ा जरूरी हो जाता है, है ना। सॉल्ट एनालिसिस कोई भी पैसेज है, इसमें लिखा है येलो, चूंकि ये थ्री प्लस है येलो है। SO2 क्या होता है बच्चों, आरए रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। लाइट ग्रीन, देखो SO2 क्या करेगा, इसको रिड्यूस करेगा, तो लाइट ग्रीन ये प्लस टू में आएगा, ठीक, ये ध्यान रखना। अब एक्सेस कितना भी, कितना भी रिड्यूस करोगे तो ये बेटा जीरो, इसकी इतनी देखो SO2 की औकात इतनी नहीं है कि इसको ये जीरो में पहुंचा सके, है ना, बस ठीक है। ये हायर है प्लस थ्री है तो प्लस टू में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन जीरो में नहीं लेके जाएगा, इतना स्ट्रॉन्गेस्ट भी नहीं है। तो ये बिल्कुल सही लाइन लिखा है। अब आगे देखो, यहां पर एक्सेस केसीएन, केसीएन पोटेशियम है ना, साइनाइड है, तो ये पेल येलो सोल्यूशन, चूंकि ये एक्सेस मिलाते हैं ना बेटा, तो एक्सेस में कम्प्लेक्सेशन रिएक्शन होता है। अगर एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में, लिमिटेड प्रोपोर्शन में, सर्टेन अमाउंट में लोगे तो एक सर्टेन कॉम्प्लेक्स बनता है, डबल साल्ट है, इस टाइप का नॉर्मल कंपाउंड बनता है। लेकिन जब भी एक्सेस वर्ड आता है तो कॉम्प्लेक्स बनता है। तो यहां पर ये जो कॉम्प्लेक्स बनेगा ये K four F E का होल सिक्स, ये कंपाउंड बनेगा पेल येलो सोल्यूशन। ये कम्प्लेक्सेशन रिएक्शन हो रहा है। यहां पर आप देखोगे पेल सोल्यूशन है ना, बी सेम ये कंपाउंड को ऐड किया इन स्टेप थ्री इसी कंपाउंड में, तो देखो बच्चों यहां पर प्लस टू आ जाएगा। ये क्या है, ये प्लस टू, तो प्लस टू आएगा, तो जब प्लस टू में अपन पेल सोल्यूशन को ऐड करेंगे तो प्रूशियन ब्लू पीपीटी ये यहां पर है ना गलत हो जाएगा बच्चों। इस जगह में प्रूशियन ब्लू पीपीटी नहीं होगा, यहां पर ये आएगा व्हाइट पीपीटी आ जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, ये व्हाइट पीपीटी आएगा, और व्हाइट पीपीटी का फार्मूला होता है आपका आंसर ये फोर जाएगा। इसमें आंसर में करेक्शन करना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखना आप लोग, है ना, क्योंकि यहां पर अगर पोटेशियम फेरिसाइनाइड मिलाते के थ्री एफीसीएन तो जाके ये आपका प्रूशियन ब्लू पीपीटी आता। तो यहां पर जो चूंकि लिख दिया है हमने प्रूशियन ब्लू पीपीटी, तो इसलिए आपको आंसर यहां पर करेक्शन करना पड़ेगा। यहां पर आ जाएगा, है ना, ये फार्मूला आ जाएगा। <clears throat> तो बच्चों ये क्वेश्चन बोनस जाएगा क्योंकि यहां प्रूशियन ब्लू पीपीटी नहीं होगा, यहां पर हो जाएगा व्हाइट पीपीटी, ठीक। तो चूंकि ये पैराग्राफ के हिसाब से ये क्वेश्चन गलत है, इसका सही आंसर अगर अपन व्हाइट करते हैं तो इसका ये आएगा, ठीक है। अगर प्रूशियन ब्लू तब होता जब हम यहाँ पोटेशियम फेरिसाइनाइड मिलाते, तो पोटेशियम फेरिसाइनाइड मिलाते तो ये आके प्रूशियन ब्लू पीपीटी बनता, तब आंसर जो है तो थ्री होता। ये क्वेश्चन में थोड़ी सी गड़बड़ी है बच्चों, है ना। आगे बढ़ते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन है बच्चों, the the number of maximum atoms lying in the same plane of anionic part of complex compound B। तो बच्चों कंपाउंड बी है, इसका मैंने आपको फार्मूला बताया था। इसका कंपाउंड बी का फार्मूला क्या होता है बच्चों, अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले, Fe K four Fe C N का होल सिक्स, ये हो जाएगा। अब इसमें इसका कोऑर्डिनेट सेम प्लेन, तो यहां पर आप ये देखोगे, थोड़ा सा आपको मैं इसका स्ट्रक्चर बता देता हूं। ये देखो बच्चों, तो ये साइनाइड है, साइनाइड में कार्बन sp हाइब्रिडाइजेशन होता है बच्चों। तो ये जब sp हाइब्रिडाइजेशन होगा तो यहां पर अपन को देखेंगे इस तरह से N और ये साइनाइड N, ये देखोगे। अब यहां पर आप ये देखोगे ये चार साइनाइड और एक आयरन, ठीक है, ये टू प्लस वाला है। तो ये देखोगे ये साइनाइड, ये लीनियर, ये लीनियर, ये लीनियर, ये लीनियर, तो यानी एक प्लेन में आएंगे तो आयरन मिला के देखो साइनाइड साइनाइड, दो एटम, दो एटम, दो एटम, दो एटम, चार एटम और एक बीच में आयरन हो जाएगा। तो टोटल कितने हो जाएंगे, फोर टू जा एट और वन नाइन। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, है ना, आंसर फोर होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं बच्चों, यस बच्चों, तो हम लोग जो पैराग्राफ क्वेश्चन है उस पैराग्राफ थ्री का ये क्वेश्चन लिखते हैं, which of the following not correctly matched. क्या लिखेंगे? Not correctly match. तो not correctly match में बच्चों यहां पर आप देखते हैं कौन मैच्ड नहीं है, कौन सही नहीं है। तो कौन सही नहीं है, देखिए अपन हीट करते हैं अमोनिया और सॉल्युबल एल्यूमिनियम टेट्राहाइड्रोक्साइडो के बारे में, है ना। तो इस कंपाउंड को जब हम हीट करेंगे बच्चों तो यहां पर ये AlOH का होल थ्री, ये व्हाइट पीपीटी बनता है, इसका एक OH माइनस एक्स्ट्रा, इसका H plus के साथ ये आपका वाटर इवोपरेट हो जाता है, और यहां पर ये अमोनिया भी जो है तो ये इवोपरेट हो जाएगा बच्चों, ठीक, ये ध्यान देना। अब यहां पर ये देखोगे तो ये सही है बच्चों, तो सही है इसलिए ये आंसर नहीं होगा, क्योंकि यहां पर लिखा है not correctly matched. अब अगला देखो, lead two plus B R minus के साथ येलो पीपीटी, ये गलत है बच्चों। ये गलत क्यों है? क्योंकि यहां पर PbBr2 जो आता है, ये जो प्रेसिपिटेट होता है ये व्हाइट होता है, तो व्हाइट होता है व्हाइट पीपीटी, इसलिए ये गलत है, इसलिए ये इसका आंसर होगा। अब आप आगे देखोगे अगला question, BI3 black PPT, water के साथ जब उबालते हैं मतलब हाइड्रोलिसिस हो जाता है बच्चों, तो ये हाइड्रोलिसिस होगा तो BiO plus और ये माइनस, ये जो है तो ऑरेंज टर्बिडिटी, ऑरेंज प्रेसिपिटेट देगा, टर्बिडिटी पीपीटी एक ही बात है, तो इसलिए ये आंसर नहीं होगा। अगला देखते हैं ये वाला, ये फोर्थ वाला कैल्शियम टू प्लस और ये इसके साथ पोटेशियम फेरोसाइनाइड के साथ मिलाते हैं बच्चों, तो यहां पर ये व्हाइट पीपीटी, तो बिल्कुल ये सही है, इसका फार्मूला होगा के फोर एफ ई, सॉरी ये हो जाएगा बच्चों, यहां पर इसका फार्मूला जो होगा बच्चों ये के टू एफ ई और ये एफ ई, सॉरी ये सी ए हो जाएगा बच्चों, एफ ई के जगह में क्या हो जाएगा सी ए, इसका जो फार्मूला होगा वो के टू सी ए, ये सी ए होगा और ये ब्रैकेट के अंदर एफ ई सी एन का होल सिक्स, ये व्हाइट पीपीटी आता है, तो ये सही है बच्चों, इसलिए जब सही है तो ये आंसर नहीं होगा। तो आपको समझ में आ गया है, इस क्वेश्चन को पढ़ना है जो not correctly matched है, तो केवल और केवल गलत उत्तर पकड़ना है और गलत उत्तर में आंसर ऑप्शन टू होगा बच्चों। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं बच्चों, ठीक, अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन में हम लोग को जो देखना है उसमें देखना क्या क्या दिया है बच्चों, इसका क्वेश्चन देखो आप कि which of the following hydroxide does not dissolve in ammonia solution but dissolve in sodium hydroxide. यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड में देखो एक दिमाग में लगा लो कि जब हम लोग सॉल्ट पढ़ते हैं, केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ते हैं, एनओएच की रिएक्शन पढ़ते हैं पी ब्लॉक में भी, तो ये एक्सेस एनओएच में केवल वही कॉम्प्लेक्स, वही कंपाउंड डिसॉल्व होता है, समझ जाइएगा, जो एम्फोटेरिक नेचर का है। तो बड़ा सिंपल सा तरीका है। और एक्सेस अमोनिया में वही सॉल्युबल होता है जो डी कॉम्प्लेक्स का, डी मेटल कैटायन होता है। डी मेटल कैटायन सॉल्ट में डी मेटल कैटायन में केवल दो मेटल कैटायन या तीन मेटल कैटायन को छोड़ के वो एक्सेस अमोनिया में सॉल्युबल नहीं होते हैं। तो वो तीन कैटायन कौन कौन से हैं जो सॉल्युबल नहीं होते? एक मैग्नीज एम एन प्लस टू है बच्चों, और एक आपका जो है तो आयरन थ्री प्लस होता है, और एक मर्क्यूरस और मर्क्यूरिक दोनों होते हैं। तो इस तरह से ये चार कैटायन आपको दिमाग में रखना है, है ना। तो यहाँ पर ये लिखा है क्वेश्चन में कि does not dissolve in ammonia but dissolve in sodium hydroxide. तो देखो बच्चों, ये, ये जो जिंक है ना बच्चों, ये दोनों में सॉल्युबल हो जाएगा, अमोनिया में भी कॉम्प्लेक्स बना देगा और ये एनओएच में भी कॉम्प्लेक्स बना देगा, ये सॉल्युबल हो जाएगा। और इस तरह से कॉपर वाला है बेटा, ये कॉपर वाला अमोनिया में सॉल्युबल हो जाएगा बच्चों, लेकिन ये एम्फोटेरिक नहीं है, इसलिए एनओएच में सॉल्युबल नहीं होगा। तो देखो ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है कि अमोनिया में डिसॉल्व नहीं होना चाहिए और सोडियम हाइड्रोक्साइड में डिसॉल्व होना चाहिए। ठीक, जब इसकी बारी आप बात करते हैं कैडमियम, तो ये देखो बच्चों, ये एनओएच में सॉल्युबल नहीं होगा और अमोनिया में सॉल्युबल हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स बना देगा, तो इसका मतलब ये भी आंसर नहीं होगा। अब चौथे की बात करते हैं बच्चों, ये एम्फोटेरिक है बच्चों, एम्फोटेरिक है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, तो ये अमोनिया में चूंकि ये डी ब्लॉक का मेटल कैटायन नहीं है, डी ब्लॉक का मेटल कैटायन नहीं है बच्चों, तो ये एक्सेस अमोनिया के साथ सॉल्युबल नहीं बनाएगा। जब आप एनओएच मिला देंगे बच्चों एनओएच के साथ, तो ये सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बन जाएगा और इसका फार्मूला होगा AH का होल फोर, ये माइनस और ये प्लस, तो ये सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स, तो इसका कुल मिला के जो क्वेश्चन के हिसाब से आंसर फोर बनेगा। ठीक है, तो इस तरह से अपन लोग को ये क्वेश्चन को समझना है बच्चों। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन है बच्चों, सेक्शन बी पार्ट है, मोर देन वन आंसर वाला है, वन और मोर देन वन आंसर। तो इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है, एक एक स्टेटमेंट इसमें पढ़ना पड़ेगा। Which of the following statement is correct, तो which of the following statement is correct है, तो उसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है बच्चों। अब करेक्ट स्टेटमेंट में, तो करेक्ट स्टेटमेंट में आपको मैं एक एक स्टेटमेंट को आप पढ़ लेते हैं और बताइएगा। Alum is a double salt, बिल्कुल सही है। एलम का फार्मूला आपको पता होना चाहिए, के टू एस ओ फोर और डॉट ये हो जाएगा A L two S O four का whole thrice dot twenty four H two O, इसका नाम है ना पोटास एलम है। वैसे एलम में जनरल फार्मूला बहुत होता है, है ना, ये आपको पता है। ये पोटास एलम का फार्मूला है, एलम का एक डबल सॉल्ट है, बिल्कुल सही है, ये, ये ट्रू है, ये करेक्ट है। EDTA of calcium used in treatment of lead poisoning, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बच्चों, ये बिल्कुल ये यूज है, एप्लीकेशन है, ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। कैल्शियम ईडीटीए, ये आपका ये कॉम्प्लेक्स, ये टू माइनस, और जब आप ये लेड के साथ ये रिएक्ट कराते हैं तो ये जो है तो स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनता है, ये बिल्कुल सही है, ट्रू स्टेटमेंट है। आगे effective atomic number of metal complex is, ये बेटा ईएन है, ये बिल्कुल सेम है। देखो ये कैसे आप कैलकुलेट कर लो, ये निकिल है, ये जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो यहां पर निकिल का 28 होता है और ये फोर टू जा है ना, ये चार लिगेंड है बेटा, और ये दो, हर एक लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो four into two is equal to thirty six, तो ये हो जाएगा एट, आप कैलकुलेट कर लोगे, मैं सिंपल है। और इसके बाद आप ये देखते हैं आयरन, ये देखो पोटेशियम, ये हेक्सासाइनाइडो है ना, फेरेट टू है, तो बेटा फेरेट टू है तो यह मतलब टू है आयरन, तो इसमें आप, आप देख लोगे आयरन का कितना होता है बेटा छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सिक्स माइनस क्या हो जाएगा बेटा टू ऑक्सीडेशन स्टेट, और प्लस सिक्स लिगेंड है, तो सिक्स लिगेंड है तो बारह इलेक्ट्रॉन टोटल डोनेट करेंगे, तो इसको सम करोगे तो ये भी आपको बच्चों समझ में आ जाएगा कि ये थर्टी सिक्स, तो इसका मतलब दोनों का ईएन बिल्कुल सेम है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड भी होगा, नन ऑफ these मतलब ये तो बनता ही नहीं है, इसलिए वन टू थ्री इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बच्चों। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन बच्चों, ठीक, अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन जो दिया है इसी का पैराग्राफ में, which of the following is true for the complex, ये कोबाल्ट, ये जो फार्मूला दिया हुआ है कोबाल्ट नाइट्राइटो है ना, ये क्लोराइडो और dot five N S three, cobalt is in plus three, plus three का मतलब ये समझ जाने रोमन में है, प्लस थ्री ऐसे होना चाहिए, तो ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो यहां पर इसके बारे में ट्रू स्टेटमेंट बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है। तो आप ये देखिए it shows linkage isomerism, linkage isomerism बच्चा इसमें आपको लिंकेज के लिए एम्बिडेंटेड ढूंढना है, तो एम्बिडेंटेड है बिल्कुल है, तो ये कोबाल्ट के साथ इस तरह से आप, ये बहुत ही कॉमन लेवल का क्वेश्चन है ये, और ये आपका ये ओ एन ओ इस तरह से ये आपका ये एम्बिडेंटेड ये हो जाएगा, ये करेक्ट स्टेटमेंट आएगा। दूसरा है source ionization isomerism, ionization isomerism तो डिफरेंट आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म के लिए टू काउंटर आयन होना चाहिए बच्चों, इसके लिए काउंटर आयन कितना होना चाहिए, दो, तो अलग अलग काउंटर आयन, तो इसमें देखो बेटा एक क्लोराइड है एक नाइट्राइट है, तो इसका अगर आप फार्मूला लिखते हो तो कोबाल्ट ये पेंटाएमीन, देखो वर्नर थ्योरी में ये कहता है कि जो न्यूट्रल लिगेंड है वो सारे के सारे अंदर आ जाएंगे, क्लोराइड एक बार क्लोराइड अंदर होगा, फिर ये क्लोराइड और डॉट NO2, ये देखो एक बार क्या करोगे तो आप देखिए यहां काउंटर आयन क्लोराइड और नाइट्राइट का मिक्सचर है, एक बार आप दूसरा कॉम्प्लेक्स लोगे बच्चे तो ये NH3 और ये आपका फाइव और ये पूरा का पूरा आप ये ले लोगे NO2 अंदर कर लोगे और ये केवल और केवल क्लोराइड होगा, तो आप ये देखोगे केवल क्लोराइड का प्रेसिपिटेट देगा और यहां क्लोराइड और नाइट्राइट का, तो आयंस अलग अलग है, इसलिए ये क्या होगा, ये सोर्स आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म, ये ट्रू स्टेटमेंट है। इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बिल्कुल सही बात है, क्योंकि बेटा हम लोग जनरली पढ़ते हैं कोबाल्ट थ्री प्लस का ऑल कॉम्प्लेक्स, ऑल कॉम्प्लेक्स मतलब ये क्या हो जाएगा बच्चों, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, डी एट, देखो सॉरी डी सिक्स है, तो डी सिक्स होता है बच्चों, तो डी सिक्स है कोबाल्ट का जनरली किसी भी लिगेंड के साथ, है ना, ऑल। ये क्या है, लो स्पिन, और ये डायामैग्नेटिक, और ये D two S P three, ये फैक्ट है, ये दिमाग में आपको याद रखना पड़ेगा। केवल एक्सेप्ट, इसमें एक मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा बात बोल देता हूं, एक्सेप्ट है जैसे कोबाल्ट हेक्साफ्लोराइड, ये थ्री माइनस, और ये कोबाल्ट आपका ये ट्राई एक्वा और ट्राई फ्लोराइड, ठीक है, इस तरह से ये हेक्साफ्लोराइड की बात कर रहा था। तो ये दो है जो ये आउटर डी ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं कोबाल्ट का, ये ध्यान रखना ऑक्टाहेड्रल के लिए। और बाकी जो है तो जितना इसके अलावा जो कॉम्प्लेक्स होता है वो low spin diamagnetic inner d orbital, तो ये वाला भी ट्रू है और ये डायामैग्नेटिक भी ट्रू है बच्चों। तो इस तरह से ये क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन हो गया बच्चों। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है बच्चों, यहां पर देखना है कि select the correct statement, question number three. तो सेलेक्ट the correct statement के बारे में हम बात करते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा स्टेटमेंट है, बड़े ध्यान से देखना। पोटेशियम, देखो पोटेशियम क्या लिखा है, पोटेशियम फेरोसाइनाइड, पोटेशियम फेरोसाइनाइड, और ये पोटेशियम फेरोसाइनाइड के बारे में जब अपन बात करते हैं, देखो बच्चों पोटेशियम फेरोसाइनाइड, पोटेशियम फेरिसाइनाइड, तो इसका फार्मूला फटाफट आपके दिमाग में होना चाहिए। पोटेशियम फेरोसाइनाइड मतलब ये के फोर और एफ ई सी एन का होल सिक्स ये हो जाएगा, और फेरिसाइनाइड का फार्मूला होता है के थ्री एफ ई सी एन का होल सिक्स ये हो जाएगा। कैन बी डिफरेंशिएट, है ना, measuring the differentiated by measuring solid magnetic, बिल्कुल सही बात है, फेरोमैग्नेटिक है, ये फेरीमैग्नेटिक है, ये टू प्लस है, ये थ्री प्लस है, तो number number of unpaired electron अलग अलग होंगे, और जब अलग अलग होंगे बच्चों तो बिल्कुल ये डिफरेंशिएट किया जा सकता है, मतलब ये ट्रू स्टेटमेंट है। अगला देखोगे बच्चों, कॉम्प्लेक्स ये दिया है बी आर सल्फेट और सल्फेट बी आर, इसमें फर्क क्या है, सल्फेट काउंटर आयन है, यहाँ पर बी आर काउंटर आयन है। Can be differentiated by aqueous solution of barium chloride, बिल्कुल ट्रू है बच्चों। बेरियम क्लोराइड में क्या होता है कि केवल सल्फेट ही प्रेसिपिटेट देगा, है ना, तो बेरियम सल्फेट का प्रेसिपिटेट हो जाएगा, और यहां पर बेरियम ब्रोमाइड प्रेसिपिटेट नहीं देता है, तो ये भी बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है बच्चों। आगे देखेंगे द कॉम्प्लेक्स, ये देखिए यहां पर ये दिया हुआ है सी एल बी आर और यहां पर बी आर सी, बिल्कुल डिफरेंस है, एक तरफ ब्रोमीन है, एक तरफ क्लोरीन है, counter ion. Can be differentiated by the adding aqueous solution of this silver nitrate, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बच्चों, आराम से इसको डिफरेंशिएट किया जा सकता है बच्चे, क्योंकि एक कॉम्प्लेक्स के बाहर बी आर है, एक कॉम्प्लेक्स के बाहर क्लोराइड है। तो जब आप सिल्वर नाइट्रेट आप मिलाते हो बच्चों, ये तो बहुत ही कॉमन टेस्ट है, है ना। तो यहां पर अपन ये देखते हैं, यहां पर ए जी बी आर ये पेल येलो पीपीटी बनाता है, और यहां पर ए जी सी एल ये आपका व्हाइट पीपीटी बनाता है, तो बिल्कुल डिफरेंशिएट किया जा सकता है बच्चों, मतलब कहने का मतलब ये भी आंसर होगा। अब आगे देखिए, ये लिखा है द कॉम्प्लेक्स, यहां पर ये देखिए कोबाल्ट हेक्सा एक्वा और ट्राइक्लोराइड, मतलब ये ब्रैकेट ऐसे होगा और इसमें आप ये देखोगे इस तरह से कोबाल्ट, ये penta aqua, sorry penta amine, amine है बच्चों, तो पेंटा एमीन और क्लोराइड और दो क्लोराइड बाहर counter can be differentiated by measuring mole. बिल्कुल सही बात है, इसको भी हम लोग है ना आराम से जो है तो मेजरमेंट कर सकते हैं कंडक्टिविटी से, क्योंकि काउंटर आयन अलग अलग है बच्चों। देखो इसका काउंटर आयन क्या होगा, थ्री है, है ना, यहाँ पर तीन क्लोराइड है, आप ये देखोगे तीन क्लोराइड मतलब ये इस पर थ्री प्लस है। आयंस इसमें टोटल आयंस कितने हो जाएंगे, चार आयंस, ठीक है। इसकी बात करोगे बच्चों तो यहां पर ये देखोगे ये टू प्लस और ये वन, तो इस वाले में कॉम्प्लेक्स में कितने आयन हो जाएंगे, थ्री आयंस। तो आयंस अलग अलग होंगे, जब आयंस अलग अलग होंगे तो इसलिए आप देखोगे इसकी भी कंडक्टिविटी हम लोग चेक कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ऑल स्टेटमेंट आर करेक्ट बच्चों। तो अब हम लोग अगला क्वेश्चन में चलते हैं बच्चों। तो अगला क्वेश्चन में, अगला क्वेश्चन में है बच्चों, which of the following mixture of cation can be separated by adding excess ammonia solution. तो एक्सेस अमोनिया का मतलब वही मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन में बताया था कि जो all D block metal cation produces है ना soluble complexes with excess ammonia except iron three plus, M N two plus, mercurous and mercuric. तीन मेटल जो है तो ध्यान में रखना, मरकरी में दोनों मर्क्यूरस एंड मर्क्यूरिक, मतलब कंसेप्ट भी है थोड़ा सा, तो आप कॉपी में लिख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, है ना, ये ध्यान, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आता है। तो एक्सेस अमोनिया में कौन सा है ना मेटल केटायन सॉल्युबल होगा, मतलब सेपरेट किया जाता है, तो पेयर अप दिया हुआ है बच्चों। तो देखो पेयर में मैंने जो फैक्ट आपको बताया था वही ये बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि जिंक सॉल्युबल बनाएगा और मैंगनीज सॉल्युबल नहीं बनाएगा, ये बिल्कुल करेक्ट है, सेपरेशन कर सकते हैं। देखो दोनों डी ब्लॉक का मेटल केटायन है, तो यहां पर दोनों सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, ये देखिए दोनों सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, तो इसका मतलब हम सेपरेट नहीं कर सकते, यानी ये आंसर नहीं होगा। अब आप ये देखोगे बच्चों, एक डी ब्लॉक है और बेटा एक पी ब्लॉक है, lead plus two P block का केटायन है, तो यहां पर देखो मैंने डी ब्लॉक बोला है, ये याद रखना, तो इसलिए जो है तो इसमें ये सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बनाएगा और ये सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स नहीं बनाएगा, मतलब ये आंसर होगा, क्योंकि यहां पर लेड जो है तो एक्सेस अमोनिया के साथ कोई सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स नहीं बनाएगा। अगला वाला देखते हैं, देखो बच्चों अगला फिर दोनों डी ब्लॉक का मेटल केटायन हो गया, तो दोनों मेटल केटायन का हो गया, तो इसका मतलब ये सॉल्युबल होगा एक्सेस अमोनिया के साथ, मतलब इसको हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं। ये बड़ा रिलेवेंट क्वेश्चन है बच्चों, तो इसको आप लोग दिमाग में याद रख लेना, कौन कौन सा मेटल केटायन नोटबुक में लिख लो, कौन कौन सा मेटल केटायन जो एक्सेस अमोनिया के साथ सॉल्युबल नहीं होता है। मैंने क्या बोला, डी ब्लॉक का मेटल केटायन, और डी ब्लॉक के मेटल केटायन में केवल और केवल है ना मैग्नीज है, है ना आयरन है और मर्क्यूरस मर्क्यूरिक, ये तीन, ठीक है, क्योंकि आप समझ जाना कि ये भाई लेड पी ब्लॉक का मेटल। अगला बढ़ते हैं, बताओ अगला क्वेश्चन बच्चों, तो इसमें बच्चों क्या लिखा है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following aqueous suspension gives clear solution on heating. ये बिल्कुल सॉल्युबिलिटी का क्वेश्चन है और ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसमें याद करना पड़ेगा बच्चों। देखो ये सॉल्ट एनालिसिस है ना, कुछ कंसेप्चुअली एक्सप्लेन हो जाता है और कुछ जगह अपन को लर्न करना पड़ता है। तो जैसे PbSO4 है तो इसको हीट करने पर इसके एक्वस सस्पेंशन सॉल्युबल नहीं होता है, ये तो आंसर नहीं होगा, मतलब समझ गए ना। अब PbCl2, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, PbCl2 white PPT देता है, ऑन हीटिंग करेंगे ऑन वार्म वाटर तो ये सॉल्युबल हो जाता है, फिर इसको कूल करेंगे निडल क्रिस्टल बनाता है, तो ये ये सॉल्युबल होगा, ये सही है, आंसर हो जाएगा। ये देखो बेटा, ये है सिल्वर एसीटेट, तो ये भी व्हाइट पीपीटी देता है, लेकिन जब हम इसे हीट करते हैं तो ये क्लियर, क्लियर सोल्यूशन का मतलब होता है बच्चों ध्यान रखना कि जो सॉल्युबल हो जाए, क्लियर सोल्यूशन का मतलब होता है सॉल्युबल इन एक्वस, पानी में जो घुल जाए उसको हम क्लियर सोल्यूशन, और नन ऑफ these वाला तो खैर बात ही नहीं होता, इसलिए आंसर नहीं होगा। तो इसका Best आंसर कौन सा होगा, 2 और 3, ये बात ध्यान रखना, कौन कौन होगा, 2 और 3। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है बच्चों, ये लिखा है which of the following statement is correct regarding, है ना, बोरेक्स बीड टेस्ट। तो बोरेक्स बीड का फार्मूला देखो, सबसे पहला चीज ये पी ब्लॉक में भी है, सॉल्ट में भी दिया है, बोरान फैमिली में भी दिया है। तो बच्चों ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखना, बोरेक्स का फार्मूला याद रखना, ये कई बार JEE मेंस में, एडवांस में क्वेश्चन आ चुका है, बहुत ही रिलेवेंट क्वेश्चन है बच्चों, ये याद रखना, ठीक है। ये मैं करेक्ट मॉलिक्यूलर फार्मूला लिख दिया हूं, वैसे तो आप लिख सकते हो कि N A two B four O seven dot ten H two O, ठीक है। मैंने ये correct formula B four O five O H का होल फोर और ये लिख दिया है। अब आप ये बताओ, ये लिखा है कि borax bead test for true oxidation state of the metal can not be predicted. बिल्कुल ये ट्रू है बच्चों। एक्चुअली क्या होता है, हम लोग जो पढ़ते हैं ना बोरेक्स बीड टेस्ट में, तो वो दोनों देखो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में भी देता है और ऑक्सीडाइजिंग जोन में भी देता है, रिड्यूसिंग जोन में भी देगा। तो रिड्यूसिंग जोन और ऑक्सीडाइजिंग जोन में मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट कभी भी सेम नहीं हो सकता है, ये बात ध्यान रखना। इसलिए इसको ये ट्रू स्टेटमेंट है कि ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ, है ना, मेटल can not be predicted, बिल्कुल सही है, क्योंकि ये ऑक्सीडाइजिंग जोन और रिड्यूसिंग जोन दोनों में ये टेस्ट देता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, तो ये मतलब आंसर आ जाएगा, करेक्ट में पढ़ना है। This test is applicable for all compound, ये गलत है बच्चों, ये कुछ के लिए होता है, सब के लिए नहीं होता है, तो इसलिए है ना ये आंसर नहीं होगा। अगला लिखा है कि this test is applicable for colour, हाँ ये बिल्कुल सही है बच्चों, बोरेक्स बीड टेस्ट है, माइक्रोकॉस्मिक बीड टेस्ट है, है ना, आपका कोबाल्ट नाइट्रेट बीड टेस्ट है, तो ये सारा चीज जो हम लोग पढ़ते हैं है ना, ये सारे कलर्ड बीड के लिए पढ़ते हैं, कलर्ड के लिए, तो ये ट्रू है बच्चों। अगला लिखा है the composition of bead produced is this. देखो बीड का मतलब होता है यहां पर, ये ध्यान रखना, देखो ये जो लिखा है फार्मूला बच्चों, ये है ग्लासी बीड, ये क्या लिखा है, ग्लासी बीड, कलर्ड, हम यहां जो बात कर रहे हैं बीड, तो कलर्ड बीड की बात करेंगे तो कलर्ड बीड का फार्मूला अलग, जैसे एम BO2 का एक्स, मतलब एक्स वाई कुछ भी है, मतलब उसका डिपेंड करेगा कि मेटल का कौन सा है ना चार्ज है, प्लस टू है प्लस थ्री, उसके अकॉर्डिंग हम ये लगाएंगे। तो एक्चुअली कलर्ड बीड ये होगा, तो इसलिए आंसर नहीं होगा, तो ये हो जाएगा आंसर इसका एक और तीन होगा बच्चों। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। तो यस बच्चों, ये हम लोग सेक्शन डी में पढ़ते हैं। तो इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है, जो गिवन कॉम्प्लेक्स है उस गिवन कॉम्प्लेक्स में आपको ऑक्सीडेशन स्टेट आयरन का फाइंड आउट करना है। तो इसका जैसे काउंटर आयन है, पोटेशियम है, तो प्लस वन आएगा, टोटल थ्री से आप मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस इसको एक्स मान लीजिएगा आयरन को, मेटल को, और इस तरह से ये माइनस वन इंटू जो है तो पांच ये कर लीजिएगा। अब ये नाइट्रोसिल है, इसको वैसे जीरो भी लिखा जाता है, तो यहाँ पर अपन लोग जीरो देखेंगे तो इस हिसाब से एक्स की वैल्यू यहाँ पर प्लस टू आएगी बच्चों, तो यहाँ पर आंसर टू हो जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना। अगला क्वेश्चन अपन लोग देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है बच्चों, in a name of neutral complex is, ठीक है, bis acetyl acetinato methyl cyanide thiocyanato S iron Y. ये वाई क्या है बच्चों, वाई है ऑक्सीडेशन स्टेट। अब लिखा है the Y is oxidation state of metal, then calculate the sum of primary and secondary valency. तो ये वर्नर थ्योरी से रिलेटेड है, नेमिंग से रिलेटेड, इसको क्वेश्चन को आपको फार्मूला लिखना है पहले बच्चों। तो क्या लिखा है बच्चों, आयरन, आयरन को आप स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रखिएगा। इसके बाद ये क्या है, बिस, बिस एसिटिल एसिटिनेटो, तो एसी एसी का होल ट्वाइस हो जाएगा। इसके बाद मिथाइल साइनाइड, तो इसका फार्मूला लिख लीजिएगा बच्चों, मिथाइल साइनाइड, और ये फिर आपका आ जाएगा एस सी एन, ये हो जाएगा बच्चों एस सी एन के बाद आप ये देखोगे यानी एस। अब यहां पर देखोगे बच्चों ये माइनस वन है और ये बच्चों माइनस वन आता है एसिटिल एसिटिनेटो का, तो यहां पर आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट बच्चों प्लस थ्री होगा, ये बात ध्यान में रखना। तो सबसे पहला हम लोग प्राइमरी वैलेंसी की बात करते हैं बच्चों, तो that is the sum of oxidation. देखो ऑक्सीडेशन स्टेट, तो ऑक्सीडेशन स्टेट आयरन का प्लस थ्री होता है। इसके बाद क्या लिखा है बच्चों, सेकेंडरी वैलेंसी, तो सेकेंडरी वैलेंसी जो एसवी होता है बच्चों वो SV is equals to coordination number of CMI. तो कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ सीएमआई की बात जब अपन करते हो तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर आप देख लो, ये बाइडेंटेड लिगेंड है, दो बाइडेंटेड है, इसका मतलब हो जाएगा कोऑर्डिनेशन नंबर फोर, और यहाँ पर ये मोनोडेंटेड है, चूंकि ये नाइट्रोजन डोनेट करेगा और यहां से सल्फर डोनेट करेगा, तो इस तरह से यहाँ पर ये सेकेंडरी वैलेंसी कितनी हो जाएगी बच्चों, है ना, छह। तो दोनों को जोड़ दोगे बच्चों, सम करना है तो ये आ जाएगा आंसर नाइन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इसका आंसर हो जाएगा नाइन, ये आपको ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन है बच्चों, देखिए इसमें करना क्या है, हाउ मेनी आइसोमेरिक फॉर्म, ये लिखा है how many isomers are isomeric form are possible for octahedral complex this one. ये ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स का हमें कितने आइसोमर पॉसिबल बनाना है। तो बच्चों यहां पर क्या करेंगे, देखिए ये रोडियम है बच्चों, अब रोडियम है यहां पर वैसे देख लो आप लोग, ये एक प्लस है, ये माइनस है, ये माइनस है, ये न्यूट्रल है, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या करना है बच्चों, बाइडेंटेड है, ये ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में दिख रहा है, एक आपका ईएन ये हो जाएगा, दूसरा ईएन ये हो जाएगा, और ये आपका NO2 और ये आपका SCN, दोनों बच्चों एम्बिडेंटेड है। तो एम्बिडेंटेड है तो ये सिस में कितने एम्बिडेंटेड, कितने पेयर बनेंगे, तो सबसे पहले आप ये देख लीजिएगा, इनका पेयर आप चेक कर लीजिए बच्चों। एक बार NO2 आएगा, फिर एक बार ONO आएगा बच्चों SCN के साथ। तो इसको ऐसे देख लो, सिस में कितने पेयर बनेंगे, जैसे NO2 के साथ है ना, एक बार क्या जोड़ा बनेगा बच्चों SCN, फिर एक बार क्या बनेगा बच्चों NO2 के साथ NCS, फिर एक बार क्या बनेगा बच्चों सिस में ONO, ONO के साथ क्या बनेगा SCN, फिर एक बार क्या बनेगा बच्चों ONO के साथ क्या बनेगा बच्चों NCS। तो देखो बच्चों सिस में कितने बनेंगे टोटल चार, ये देखिए। और यहां पर बच्चों प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं मिलेगी, ये बात ध्यान रखना, सिस में प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं मिलेगी, तो यानी ये जितने चार बनेंगे चार सिस, उसका डेक्स्ट्रो तो उसका लीवो बनेगा मिरर इमेज, है ना। यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री बिल्कुल नहीं मिलेगी सिस में, तो इसलिए टोटल यहां पर अपन देखेंगे सिस के, है ना, फोर इंटू ये जो है तो टू इज इक्वल टू, यानी डेक्स्ट्रो एंड लीवो मिला के अपन बात करते हैं तो ये एट जो है तो आइसोमर सिस के बनेंगे टोटल। अब चूंकि ये दो एम्बिडेंटेड है सिस में है, अब इसको आप ट्रांस में ले लो बच्चों, तो ट्रांस में जब आप लोगे तो ट्रांस में लोगे तो वही NO2 और SCN आएगा, ठीक। 180 डिग्री पर ये ट्रांस ऐसे करके आप EN ले लोगे, ये EN ले लोगे, तो बच्चों ट्रांस में भी सेम आएगा, ये जो आपने सिस में लिखा है वही ट्रांस में लिखोगे तो ट्रांस में भी सेम आएगा बच्चों, चार। तो चार यहां पर ट्रांस में भी कितने आ जाएंगे बच्चों, ट्रांस में भी चार आ जाएंगे 180 डिग्री पर, है ना। तो ये 12, मतलब इधर देखो आठ हो गया बच्चों और ये चार ट्रांस में, तो ये हो जाएंगे टोटल आइसोमर कितने हो जाएंगे बच्चों, टोटल आइसोमर की बात हम करते हैं बच्चों, है ना, तो आठ मतलब टोटल सिस जिसमें डेक्स्ट्रोलीवो मिला के और चार ट्रांस का हो जाएगा बच्चों, तो इस तरह से ये बारह आपको मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव रहेगा या ऑप्टिकल एक्टिव रहेगा बच्चों, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला among the following number of cation that gives precipitate with Na two H P O four sodium hydrogen phosphate. तो देखो बच्चों ये प्रेसिपिटेट देता है, इसका फार्मूला आप याद रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये चूंकि सोडियम हाइड्रोजन फास्फेट दिया तो आपको इसको न्यूट्रली समझना है, जो कॉम्प्लेक्स दिया है, वैसे अमोनिया में भी देता है ये, है ना। तो यहां पर ये आ जाएगा Mg, ये व्हाइट पीपीटी देगा बच्चों, पोटेशियम पीपीटी नहीं देगा, ये पिंक पीपीटी देता है बच्चों, ये प्लस टू वाले हैं, देखो ये प्लस टू और ये प्लस टू, ये पिंक देगा और ये व्हाइट देगा, ठीक है। तो मैं दोनों का कंबाइंड फार्मूला लिख देता हूं, ये होल थ्राइस और ये PO4 ऐसे करके अपन ये होल ट्वाइस ये प्रेसिपिटेट देगा, ये ध्यान रखना। मैग्नीज के साथ पिंक देता है, जिंक के साथ व्हाइट देता है, ये दोनों के साथ बेटा येलो पीपीटी देता है, ये याद रखना कलर है ना, सिल्वर के साथ। तो ये आपका Ag3PO4 और ये आपका आयरन PO4, ये भी येलो पीपीटी देता है, ये येलो पीपीटी देता है, केवल और केवल पोटेशियम नहीं देता है, ये बात ध्यान रखना। कौन नहीं देता है? पोटेशियम। बाकी ये भी देगा, ये भी देगा, ये भी देगा, ये भी देगा, ये भी देगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों पांच केटायन। ठीक, अगला क्वेश्चन है बच्चों, तो अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन में हमको देखना है the among the following number of sulphide which are not soluble in yellow ammonium sulphide. Yellow ammonium sulphide को हम लोग यस भी बोलते हैं शॉर्टकट में, Y A S, yellow ammonium sulphide. मतलब वैसे तो देखो ये पॉलीसल्फाइड होता है, डाइसल्फाइड को भी आप ये लिख सकते हो, मतलब एन की वैल्यू आप ले सकते हो, ये एन है, एन की वैल्यू टू से लेकर के सिक्स तक होता है, ये यस होता है। लेकिन हम डाइसल्फाइड या ऑक्सीडाइजिंग नेचर का भी होता है बच्चों। तो ये लिखा है कि ये मेनली होता है ग्रुप टू के केटायन में। ग्रुप टू के केटायन दो सब ग्रुप होते हैं बेटा, एक कॉपर सब ग्रुप, एक आर्सेनिक सब ग्रुप। तो कॉपर सब ग्रुप में कितने केटायंस होते हैं वो आपको याद होगा। जैसे मान लो कॉपर है, है ना, और बिस्मथ है इस तरह से, तो ये आपका बिस्मथ है, कॉपर है, कैडमियम है, ठीक है, और आपका मर्क्यूरिक है, और ये लेड प्लस टू है, और बाकी ये आर्सेनिक सब ग्रुप वाले हैं। तो देखो ये बेटा यस में सॉल्युबल नहीं होता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, यानी ये इनसॉल्युबल, ठीक है। और बाकी जो आर्सेनिक है प्लस थ्री वाला, प्लस फाइव वाला, ये टिन वाला, प्लस टू वाला, प्लस फोर वाला, और इस तरह से एंटीमनी प्लस थ्री वाला और प्लस फाइव वाला। तो बच्चों ये यस में आपका सॉल्युबल होता है, ये कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो आपको बिल्कुल पहचानना, मैंने रिवीजन भी थोड़ा सा करा दिया तो आपको ध्यान देना है। तो ये वाले सब ग्रुप सॉल्युबल होंगे। तो क्या लिखा है? Not soluble. तो not soluble का मतलब आपको ये ग्रुप को पकड़ना है। तो आंसर कौन होगा? ये और ये not soluble में ये सॉल्युबल हो जाएगा और ये not soluble होगा। तो इसलिए दो तो सॉल्युबल हो जाएंगे और तीन इनसॉल्युबल होगा। तो जो क्वेश्चन कह रहा है इनसॉल्युबल, तो इसलिए इसका आंसर तीन होगा बच्चों। ठीक, अगला क्वेश्चन है बच्चों।
अगला क्वेश्चन है बच्चों, ये ध्यान देना है। तो अगला क्वेश्चन है metal nickel two plus gives cherry blood, cherry red blood colour का कॉम्प्लेक्स बनाता है बी विथ डीएमजी, ठीक है। And the coordination number of complex B, मतलब कॉम्प्लेक्स बी में मतलब निकिल टू प्लस का जो है तो आपको क्या देखना है, क्या चेक करना है इसका, है ना, कोऑर्डिनेशन नंबर देखना है बच्चों। तो सबसे पहले निकिल टू प्लस है, <clears throat> ये डीएमजी के साथ माइनस के साथ, डीएमजी भी बाइडेंटेड लिगेंड होता है और इसमें जो है तो यूनिवेलेंट नेगेटिव चार्ज होता है बच्चों। ये कॉम्प्लेक्स बनता है डीएमजी का होल टू। ये पुराना क्वेश्चन आईआईटी में आया हुआ है बच्चों, ये ध्यान रखना है, है ना। तो इसलिए इसको अपन टू मोल लेंगे, ये कॉम्प्लेक्स बनेगा। इसका कॉम्प्लेक्स आप देखोगे बच्चों तो ये इस तरह से एन सी, ये इस तरह से ये फार्मूला होता है, ये आपको फार्मूला याद रखना पड़ेगा, डाईमेथाइल ग्लाइऑक्सिम और ये माइनस और ये आपका OH। इसी टाइप से ये वाला फार्मूला, <clears throat> ये वाला इस तरह से बच्चों, ये आपका मिथाइल, ये मिथाइल और ये OH और ये OH बच्चों देखो ये निकिल टू प्लस है, तो निकिल टू प्लस जो है तो बच्चों निकिल टू प्लस के साथ ये नाइट्रोजन डोनर होगा, क्योंकि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है वो अधिक डोनर एबिलिटी शो करता है बच्चों, ठीक। यहां पर ये हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएगा, यहां पर ये हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएगा, चिलेशन हो जाएगा। तो एक्चुअल में कोऑर्डिनेशन नंबर पूछ रहा है, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है कॉम्प्लेक्स बी में, ठीक है। तो यहां पर सी एन ऑफ सी, सुनो, C N of nickel two plus in the complex कितना हो जाएगा फोर, क्योंकि जो डायरेक्टली कोऑर्डिनेटेड बॉन्ड होते हैं वो नाइट्रोजन एटम है, तो चार नाइट्रोजन और डीएसपी टू है ना, इसका एडिशनल इंफॉर्मेशन है ये डीएसपी टू और स्क्वायर प्लेनर और डायामैग्नेटिक, ठीक है, ये आप ध्यान रखना, और म्यू एम बराबर जीरो बी एम, ये आपको ध्यान रखना बच्चों, ठीक है बच्चों, ऑल द Best.